हेलो एस्पिरेंट्स, कैसे हैं आप सब? कैसी तैयारी चल रही है आप सबकी? I hope सब अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे, सबकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। Aspirants, welcome to our YouTube channel Knowledge Hub. Knowledge Hub में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम सभी एस्पिरेंट्स के लिए एक मज़ेदार कंटेंट लेके आए हैं जिसको पढ़ के आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है। ठीक है, तो चलिए बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं, उस कंटेंट की तरफ बढ़ते हैं और वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe जरूर करिए, वीडियो को Like करते हुए चलिए आगे बढ़ते हैं, अपना कंटेंट शुरू करते हैं।
स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं Haryana Current Affair 2024 की। ठीक है, Haryana Current Affair 2024 और जनवरी महीने के हम इसके अंदर देखने वाले हैं। Haryana GK, Haryana Current Affair January 2024 और हिंदी में हम सारे क्वेश्चन चेक करेंगे। ठीक है, Haryana Current Affair जो हरियाणा के सीईटी एग्जाम जो होंगे, ग्रुप छप्पन सत्तावन का, ग्रुप एक दो का, इसके अलावा HARYANA POLICE का हो या फिर एचपीएससी का कोई एग्जाम हो, ऐसा कोई भी एग्जाम हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा जिसमें haryanagk पूछी जाएगी तो उसमें जनवरी से लेकर जून तक की करंट अफेयर जरूर पूछी जाएगी। ठीक है, जनवरी से लेकर जून 2024 तक की करंट अफेयर जरूर पूछी जाएगी। तो आज की जो वीडियो है उसमें हम बात करें जनवरी महीने के करंट अफेयर की, सिर्फ वो ही करंट अफेयर है जो जनवरी 2024 के हैं। इसमें कुछ डाटा ऐसा है जो जून तक चेंज हो चुका है, लेकिन इसमें जो डाटा हमने डाल रखा है वो सिर्फ जनवरी के हिसाब से ही डाल रखा है। आप अपने डाटा अपडेट रखना, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन में अगर पेपर में अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो उसमें महीने का नाम दिया जाएगा कि जनवरी 2024 तक हरियाणा में ये डाटा कितना था। तो आपको जो क्वेश्चन दे रखे हैं उसके हिसाब से यहाँ पे याद करके चलना, ठीक है। तो आज के वीडियो में है Haryana Current Affair january 2024 हिंदी के अंदर है। ठीक है, जनवरी महीने के करंट अफेयर haryanagk के जो करंट अफेयर है हरियाणा वो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को फटाफट से, और जो भी क्वेश्चन है लगभग 70-80 के तकरीबन क्वेश्चन है उनको हम एक बार देख लेते हैं जनवरी महीने के लिए। सबसे पहला क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, अयोध्या में 22 जनवरी 2024 को श्री राम जी के भव्य मंदिर का उद्घाटन के बाद हरियाणा के बुजुर्गों को किस योजना के तहत रामलला के दर्शन करवाए जाएँगे? यानी कि जो राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हुई थी 22 जनवरी 2024 को, उस मंदिर के दर्शन के लिए हरियाणा की सरकार ने एक स्कीम चलाई है जिसके अंदर हरियाणा के जो भी बुजुर्ग हैं उनको फ्री में दर्शन करवाए जाएँगे। उस योजना का नाम क्या है? तो उस योजना का नाम है मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना। मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना ये हरियाणा सरकार के द्वारा एक योजना चलाई गई है जिसके अंदर रामलला के जो मंदिर है अयोध्या में उसके दर्शन करवाए जाएँगे हरियाणा के बुजुर्गों को। ठीक है, हरियाणा सरकार की तरफ से उनको दर्शन करवाए जाएँगे फ्री ऑफ कॉस्ट के लिए। मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना है।
ठीक है, और इसमें वही परिवार शामिल है जिनकी एनुअल इनकम एक लाख अस्सी हज़ार से कम है। वो सारे बुजुर्ग इनको फ्री में हरियाणा सरकार तीर्थ दर्शन करवाएगी। मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना के नाम से वो योजना है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, हरियाणा के किस गांव में लाडो पुस्तकालय बनाया जाएगा? हरियाणा के किस गांव में लाडो पुस्तकालय बनाया जाएगा? और ये बनाया जाएगा सरसोद गांव में। सरसोद गांव में लाडो पुस्तकालय लाइब्रेरी बनाई जाएगी। लाडो लाइब्रेरी बनाई जाएगी सरसोद गांव में, यानी कि सिर्फ लेडीज के लिए लाडो लाइब्रेरी होगी। अगला है, हरियाणा में राज्य स्तरीय सांझी उत्सव 2023 में प्रथम पुरस्कार किसने जीता? हरियाणा में राज्य स्तरीय सांझी उत्सव 2023 में प्रथम पुरस्कार किसने जीता? और वो जीता मंजू ने। मंजू ने हरियाणा राज्य स्तरीय सांझी उत्सव 2023 में प्रथम पुरस्कार जीता है। अगला है, हाल ही में किस खिलाड़ी ने एशियन शूटिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है? एशियन शूटिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता रेवाड़ी की प्रियांशु यादव। रेवाड़ी की प्रियांशु यादव ने एशियन शूटिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता था जनवरी 2024 में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस स्थान पर भगवान परशुराम चिकित्सा महाविद्यालय का भूमि पूजन किया है? भगवान परशुराम जो हेल्थ यूनिवर्सिटी है, हेल्थ जो कॉलेज है, उसका जो भूमि पूजन किया गया कहाँ पर होगा? भगवान परशुराम चिकित्सा महाविद्यालय, और ये होगा कैथल के सापनखेड़ी गांव में। कैथल डिस्ट्रिक्ट के सापनखेड़ी गांव में भगवान परशुराम चिकित्सा महाविद्यालय का उद्घाटन किया गया, भूमि पूजन किया गया है। अगला क्वेश्चन, हरियाणा सरकार ने किन जिलों में ग्रामीण संवर्धन व शहरी जल सीवरेज बरसाती योजना के तहत 50 करोड़ रुपए से अधिक 16 नई परियोजनाएं लागू करने का निर्णय लिया है? यानी कि हरियाणा किस किस डिस्ट्रिक्ट में जो ग्राम में जो ग्राम और जो शहर में जो सीवरेज जो बरसाती योजना है उसमें 50 करोड़ से अधिक 16 नई परियोजनाएं लागू करने का निर्णय लिया गया है। वो जो डिस्ट्रिक्ट है वो है गुरुग्राम, सोनीपत, रोहतक, रेवाड़ी, झज्जर और महेंद्रगढ़। कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं वो? वो डिस्ट्रिक्ट है गुरुग्राम, सोनीपत, रोहतक, रेवाड़ी, झज्जर और महेंद्रगढ़। ठीक है, इन योजना में इनमें 50 करोड़ से अधिक 16 नई योजनाओं को इसमें लागू किया गया है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, किसने घोषणा की है कि हरियाणा में सिंगल स्पोर्ट्स के लिए पॉलिसी बनाई जाएगी? तो वो जो हरियाणा के जनवरी में जो सीएम थे मनोहर लाल खट्टर, उन्होंने घोषणा की थी। ठीक है, वर्तमान में जो सीएम है वो नायब सिंह सैनी है, तो इसके अंदर ये मत कहना गलत है क्योंकि जनवरी का डाटा है। जनवरी में जो मुख्यमंत्री थे वो मनोहर लाल खट्टर जी थे, इसलिए यहाँ पर मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर लिखा हुआ है। किसने घोषणा की है कि हरियाणा में सिंगल स्पोर्ट्स के लिए पॉलिसी बनाई जाएगी? वो है मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, जनवरी 2024 के हिसाब से।
हाल ही में हरियाणा ने कौन सा नया पोर्टल शुरू किया है? हरियाणा सरकार ने कौन सा नया पोर्टल शुरू किया था जनवरी के अंदर? और वो था गुरु पोर्टल। इसके ऊपर क्वेश्चन जरूर आएगा, चाहे किसी भी पेपर में पूछा जाए। गुरु पोर्टल, गुरु पोर्टल वह पोर्टल है जिस पर क्लिक करते ही सभी विभागों के पोर्टल खुल जाएंगे, सारे पोर्टल एक ही जगह पर मिलेंगे और वो है Guru portal. Guru portal open करोगे उसके अंदर सभी डिपार्टमेंट के जितने भी जो गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा जो पोर्टल्स खोल रखे सारी डिटेल्स वहां पर मिल जाएगी। आप जिस भी पोर्टल पे जाना चाहते हो आप जा सकते हो। पोर्टल का क्या नाम है? गुरु पोर्टल। गुरु पोर्टल से क्वेश्चन हर किसी ना किसी एग्जाम की किसी ना किसी शिफ्ट में जरूर पूछा जाएगा। मोस्ट इंपोर्टेंट लगा के चलना गुरु पोर्टल के लिए जो क्वेश्चन है ये, ठीक है। और इसको शुरू किसने किया था? मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने, क्योंकि जनवरी के अंदर जो सीएम थे मनोहर लाल खट्टर जी सीएम थे। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के किस विभाग ने national common mobility card launch किया है? नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड, और ये है हरियाणा परिवहन विभाग ने। हरियाणा रोडवेज ने जो है इसने को, नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड जो है वो लॉन्च किया है हरियाणा रोडवेज ने। अगला है, हर-, हरियाणा में सरकारी कर्मचारी व उनके आश्रितों को कैशलेस की सुविधा का तोहफा किसने दिया है? और ये जो कैशलेस जो सुविधा हरियाणा में शुरू करी थी राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय जी ने इसका उद्घाटन किया था। राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय जी ने इनका उद्घाटन किया था कैशलेस मेडिकल फैसिलिटीज का। अगला है, हरियाणा में कितने लोगों को तीन सौ बहत्तर करोड़ रुपए के पानी के बिल माफ किए गए हैं? कितने लोगों के तीन सौ बहत्तर करोड़ रुपए के पानी के बिल थे जो माफ कर दिए गए? उनतीस लाख लोगों को फायदा हुआ था इस चीज से। उनतीस लाख लोगों का तीन सौ बहत्तर करोड़ रुपए जो थे पानी का बिल वो माफ कर दिया गया है हरियाणा सरकार की तरफ से। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में कब से कब तक राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह मनाया जाएगा? राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह हरियाणा में कब से कब तक मनाया जाएगा? और वो है ग्यारह से सत्रह जनवरी। ग्यारह से सत्रह जनवरी तक राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह मनाया जाएगा हरियाणा के अंदर, ग्यारह से सत्रह जनवरी। अगला है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, हरियाणा में किस स्थान पर यूनो मिंडा लिमिटेड ग्यारह सौ करोड़ रुपए के निवेश के साथ अपना मेगा प्रोजेक्ट लगाया है? हरियाणा के किस स्थान पर एक कंपनी है यूनो मिंडा, मिंडा लिमिटेड, इसने ग्यारह सौ करोड़ रुपए के निवेश के साथ अपना मेगा प्रोजेक्ट शुरू किया हरियाणा में, और यह है खरखोदा में। खरखोदा जो तहसील है, जो सिटी है, वहां पर यूनो मिंडा लिमिटेड ने ग्यारह सौ करोड़ रुपए के निवेश के साथ अपना मेगा प्रोजेक्ट शुरू किया खरखोदा के अंदर। अगला है, हरियाणा में वर्तमान लिंगानुपात कितना है? हरियाणा में जो वर्तमान लिंगानुपात है वो नौ सौ सोलह है। नौ सौ सोलह हरियाणा में वर्तमान लिंग अनुपात है।
अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में आयुष्मान चिरायु योजना के तहत कितने मरीजों का इलाज हो चुका है? वो है नौ लाख से अधिक। जनवरी तक का डाटा है ये, नौ लाख से अधिक लोगों का आयुष्मान चिरायु योजना के तहत इलाज हो चुका है। अगला है, किस शहर में लद्दाख भवन बनाया जाएगा? काफी इंपॉर्टेंट है। लद्दाख भवन है वो कहाँ बनाया जाएगा? चंडीगढ़ के अंदर लद्दाख भवन का निर्माण किया जाएगा। लद्दाख भवन का निर्माण कहाँ होगा? चंडीगढ़ के अंदर किया जाएगा। अगला है, किस खिलाड़ी ने जर्मनी में आयोजित क्रॉस कंट्री स्कीइंग प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता है? क्रॉस कंट्री स्कीइंग प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता वो जींद के उचाना की बेटी विकास राणा ने। जींद के अंदर जो उचाना है वहाँ की जो, जो लड़की है, बेटी है, वहाँ का विकास राणा, इन्होंने जीता क्रॉस कंट्री स्कीइंग प्रतियोगिता में। ठीक है, और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, हरियाणा के किस जिले में दो सौ तिरसठवां शौर्य दिवस मनाया गया? हरियाणा के किस जिले में दो सौ तिरसठवां शौर्य दिवस मनाया गया? और ये था पानीपत में। और शौर्य दिवस कब मनाया गया था? चौदह जनवरी को। पानीपत में चौदह जनवरी को दो सौ तिरसठवां शौर्य दिवस मनाया गया था पानीपत जिले में, हरियाणा के। अगला है, हरियाणा के किन जिलों में जन्म देने वाली लड़कियों की संख्या में गिरावट आई है? हरियाणा के किन जिलों में जन्म देने वाली लड़कियों की संख्या में गिरावट आई? सिरसा, फतेहाबाद, सोनीपत, यमुनानगर, हिसार, भिवानी, रोहतक, जींद और चरखी दादरी। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में किस योजना के तहत चार सौ छियानवे लाभांशियों को एक अप्रैल 2023 से 31 दिसंबर 2023 तक तीन करोड़ छियासी लाख अस्सी हजार की सहायता दी जा चुकी है? और वो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आवास नवीनीकरण योजना, जो सरकारी आवास जो दिया जाता है उनके नवीनीकरण की योजना चार सौ छियानवे अभ्यर्थियों के लिए तीन करोड़ छियासी लाख अस्सी हजार रुपए की सहायता दी गई है उनको रेनोवेशन के लिए, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आवास नवीनीकरण योजना के लिए। अगला है, हरियाणा के हिसार जिले का एयरपोर्ट किस महीने से शुरू किया जाएगा? और यह है अप्रैल महीने से। जो हिसार जो एयरपोर्ट है अप्रैल महीने से शुरू किया जाएगा। और महाराजा अग्रसेन के नाम पर है जो हिसार एयरपोर्ट है, वो किसके नाम पर है? महाराजा अग्रसेन जी के नाम पर है। अगला है क्वेश्चन नंबर 22, हरियाणा में पर्यावरण पर्यटन नीति के तहत कितने रामसर स्थल शामिल हैं? हरियाणा में पर्यावरण पर्यटन पर्यावरण पर्यटन नीति के तहत कितने रामसर स्थल शामिल है? और वो है दो। कितने हैं? दो। क्वेश्चन नंबर 23 है, हाल ही में किस जिले में कुंड की खुदाई के दौरान लोहे व पत्थर की प्राचीन वस्तुएं मिली हैं? किस जिले में जो कुंड है उसकी खुदाई के दौरान लोहे व पत्थर की प्राचीनतम वस्तुएं मिली हैं? और वो है चरखी दादरी के कारी धरनी गांव में। चरखी दादरी के कारी धरनी जो गांव है चरखी दादरी बाढ़ा तहसील के अंदर, वहां पर एक कुंड की खुदाई के दौरान लोहे व पत्थर की प्राचीन वस्तुएं मिली हैं चरखी दादरी के कारी धरनी गांव में।
अगला है क्वेश्चन नंबर 24, Haryana के कितने खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? अब की बात 2024 में कितने खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार दिया गया? तो हरियाणा के तीन खिलाड़ी हैं, हिसार की पहलवान अमित पंघाल, सोनीपत की पहलवान सुनीता सुनील मलिक और झज्जर की दीक्षा डागर को। तीन पहलवान हैं हरियाणा के, इनको अर्जुन पुरस्कार दिया गया है। हिसार से अमित पंघाल, सोनीपत से सुनील मलिक और झज्जर से दीक्षा डागर, इनको अर्जुन पुरस्कार दिया गया है हरियाणा के तीन खिलाड़ियों को। अगला है डॉक्टर भीम साहेब भीम जी राम जी अंबेडकर जीवन व चिंतन पुस्तक का विमोचन किसने किया? तो ये क्या है, मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने। ठीक है, पुस्तक के राइटर और है, लेकिन इनका जो विमोचन किया है वो है मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने, जनवरी में किया गया था। पुस्तक का नाम है डॉक्टर बाबा साहेब भीम रामजी अंबेडकर जीवन व चिंतन। अगला है हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने किस समिट में हिस्सा लिया है? जनवरी 2024 में जो मुख्यमंत्री थे मनोहर लाल खट्टर, इन्होंने किस समिट में हिस्सा लिया था? और वो थी vibrant Gujarat global. Vibrant Gujarat global जो एक समिट थी, उसमें हरियाणा के जो तत्कालीन मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर थे, इन्होंने हिस्सा लिया था। हाल ही में स्वच्छता अभियान रैंकिंग में हरियाणा को कौन सा स्थान मिला? तो स्वच्छता अभियान रैंकिंग में हरियाणा को चौदहवां स्थान मिला था। स्वच्छता अभियान जो रैंकिंग हुई थी जनवरी में, उसमें हरियाणा को ऑल ओवर चौदहवां स्थान मिला था, फोर्टीन्थ नंबर मिला था। अगला है पिचपन सौ साल पुराना अग्निकुंड किस गांव में मिला है? ये मोस्ट इंपोर्टेंट लगा के चलिए। पिचपन सौ साल पुराना अग्निकुंड किस गांव में मिला? और यह कुनाल गांव में। कुनाल गांव में पिचपन सौ साल पुराना अग्निकुंड मिला है कुनाल गांव में। हरियाणा की पहली टीबी मुक्त पंचायत किसे घोषित किया? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हरियाणा की पहली टीबी कौन सा गांव है जिसको टीबी मुक्त घोषित किया सबसे पहले? यह थाने में की शहर, ठीक है, थानेसर है ये, थानेसर। अगला है हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने किस जिले में मिशन सिक्स साठ हजार की शुरुआत की है? तो मिशन साठ हजार कुरुक्षेत्र डिस्ट्रिक्ट में शुरू किया गया था तत्कालीन मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी के द्वारा। मिशन साठ हजार कुरुक्षेत्र डिस्ट्रिक्ट में। टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम के तहत हरियाणा के कितने खिलाड़ी बाहर विदेशों में अभ्यास करेंगे? टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम के तहत हरियाणा में किन कौन कौन से खिलाड़ी हैं? दीपक पुनिया, आशु और रोनित शर्मा, ये तीन खिलाड़ी हैं जो विदेश में अभ्यास करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हरियाणा के कितने जिलों में सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम शुरू की गई है? सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम जो शुरू की है वो रेवाड़ी और रोहतक जिले के अंदर शुरू की जाएगी, रेवाड़ी और रोहतक जिले के अंदर।
अगला है, हरियाणा के किस जिले की महिलाओं ने संसद भवन का भ्रमण किया और उपराष्ट्रपति से मुलाकात की? मोस्ट इंपोर्टेंट लगा के चलना, क्योंकि नए संसद भवन के जो उद्घाटन हुआ था उपराष्ट्रपति जी से स्पेशल बुलाया था और ये थे हिसार डिस्ट्रिक्ट से। हिसार डिस्ट्रिक्ट से महिलाओं को संसद भवन में उनको घुमाया भी गया था वहाँ पे और उपराष्ट्रपति जी ने मुलाकात भी की थी। साल 2024 के सूरजकुंड मेले का उद्घाटन कौन करेगा? जो सूरजकुंड मेला लगता है फरवरी के एक से लेकर 10 फरवरी तक, उसका उद्घाटन किया था भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने सूरजकुंड मेले का उद्घाटन किया था। अगला है, हरियाणा के कौन से साल तक सड़क हादसों में मौतों का 50% कम करने का लक्ष्य रखा है 2030 तक? यानी कि हरियाणा सरकार का टारगेट है 2030 तक जो रोड एक्सीडेंट है वो 50% हम कम कर दें। ठीक है, रोड एक्सीडेंट में जो मरने वाले हैं, जो घायल होने, उस रोड एक्सीडेंट को 50% तक कम किया जाएगा 2030 तक। यह हरियाणा सरकार की नई पहल है। अगला क्वेश्चन है, पंचकुला में बनने वाले मेडिकल कॉलेज का नाम किस नाम पर रखा जाएगा? पंचकुला में जो मेडिकल कॉलेज बनेगा उसका नाम रखा जाएगा डॉक्टर मंगल सेन के नाम से। डॉक्टर मंगल सेन नाम से रखा जाएगा। जो पंचकुला के अंदर जो मेडिकल कॉलेज बनेगा उसका नाम डॉक्टर मंगल सेन के नाम से रखा जाएगा। हाल ही में किस जिले में द्वितीय पुस्तक मेले का आयोजन किया गया? तो द्वितीय पुस्तक मेले का आयोजन पंचकुला के सेक्टर पाँच में किया गया। पंचकुला के सेक्टर पाँच में सेकंड जो बुक फेयर है उसका आयोजन किया था पंचकुला के सेक्टर पाँच में द्वितीय पुस्तक मेला। नेक्स्ट है, किस गांव के लिए हरियाणा सरकार ने सरकारी स्कूल के बच्चों के लिए सरकारी बस शुरू करी है? यानी कि हरियाणा कौन से गांव में जो गवर्नमेंट स्कूल है वहां के लिए एक सरकारी बस स्टार्ट करी है, वो करनाल के जफीर जरीफाबाद स्कूल के लिए। करनाल के जरीफाबाद स्कूल के जो बच्चे हैं उनके लिए रोडवेज बस लगा दी है, सरकारी बस लगा दी है स्कूल आने जाने के लिए। हरियाणा में कब शुष्क दिवस घोषित किया गया? और वो था 22 जनवरी को। 22 जनवरी को शुष्क दिवस घोषित किया गया था। केंद्र सरकार ने हरियाणा सरकार को बुनियादी ढांचे के लिए कितने करोड़ रुपए की राशि प्रदान की है? केंद्र सरकार ने हरियाणा सरकार को बुनियादी ढांचे के लिए कितने करोड़ रुपए की राशि प्रदान की है? वो सात सौ सत्तानवे पॉइंट सैंतालीस करोड़, seven ninety seven point four seven के आठ सौ करोड़ के लगभग जो राशि वो केंद्र सरकार ने हरियाणा सरकार को दी है बुनियादी ढांचे के निर्माण के लिए। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में हिमाचल भवन बनाया जाएगा? वो बनाया जाएगा पंचकुला में। लद्दाख भवन बनेगा चंडीगढ़ में। हिमाचल भवन कहाँ बनाया जाएगा? हरियाणा में पंचकुला में। लद्दाख भवन बनेगा चंडीगढ़ में, ध्यान रखना। और पंचकुला के अंदर क्या बनेगा? हिमाचल भवन पंचकुला के अंदर बनाया जाएगा।
Question number forty two, selfie with daughter fame व जींद ज़िले के पूर्व सरपंच सुनील जगलान को हाल ही में किस स्थान के लिए गणतंत्र दिवस में शामिल होने का निमंत्रण मिला? वो दिल्ली में। जो सेल्फी विद डॉटर, जो सेल्फी विद डॉटर, डॉटर है ये डॉटर यानी कि बेटी के लिए सेल्फी विद डॉटर, और ये जो स्कीम चलाई थी वो हरियाणा के सरपंच थे सुनील जगलान ने, तो उनको 26 जनवरी में शामिल होने का इनविटेशन मिला है दिल्ली के अंदर, जो जहाँ पर मोदी जी झंडा फहराते हैं वहां पर, ठीक है। अगला है हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने नेशनल हाईवे एक सौ बावन डी के लिए किस सेंट्रल मिनिस्टर से हाल ही में मुलाकात की? तो वो थे जो सेंट्रल सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी जी से, क्योंकि जो रोड और जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर वो नितिन गडकरी जी है। देश की पहली हाइड्रोजन ट्रेन हरियाणा का ट्रायल किस रेल, रेल मार्ग पर किया जा रहा है? यह काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 44 मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा के चलना। देश की पहली हाइड्रोजन ट्रेन हरियाणा का ट्रायल किस रेल मार्ग पर किया जाए? और सोनीपत जींद रेल मार्ग पर। सोनीपत जींद रेल मार्ग पर जो देश की पहली जो ट्रायल ट्रेन है उसका उद्घाटन किया जाए है हाइड्रोजन की जो चलने वाली, हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन का जो ट्रायल है वो सोनीपत जींद रेल मार्ग पर किया जा रहा है। हरियाणा के अभिनेता रणदीप हुड्डा ने हाल ही में किस राज्य की लीन लेसरम से विवाह किया? वो थी मणिपुर। रणबीर, रणदीप हुड्डा ने कहाँ शादी करी थी? मणिपुर के, ठीक है, क्या नाम था? लीन लेसरम के साथ। हरियाणा में द्विवार्षिक जल संसाधन योजना कब से कब तक लागू की गई? द्विवार्षिक जल संसाधन योजना कब से कब तक लागू की गई है? और यह है 2023 से 2025 तक। हरियाणा में द्विवार्षिक जल संसाधन योजना 2023 से 2025 तक लागू की गई है। क्वेश्चन नंबर 47 है, हरियाणा में गेस्ट टीचरों को महंगाई भत्ते में कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी की गई? चार परसेंट। महंगाई भत्ता सभी के लिए सेम बढ़ा है, चार परसेंट जो डीए है उसमें इंक्रीमेंट किया गया था जनवरी के अंदर। जनवरी में डीए कितना बढ़ा था? चार परसेंट बढ़ा था। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, नौवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव हरियाणा के किस जिले में हो रहा है? ये काफी इंपॉर्टेंट है। अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव और ये हो रहा है फरीदाबाद के अंदर। नेशनल साइंस डे मनाया जाता है अट्ठाईस फरवरी को, ठीक है। और ये है भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव और ये हो रहा है फरीदाबाद के अंदर। नौवां अंतर्राष्ट्रीय जो विज्ञान महोत्सव है ये हो रहा है हरियाणा के फरीदाबाद डिस्ट्रिक्ट के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में जनवरी 2024 से बुढ़ापा पेंशन और विधवा पेंशन कितनी हो गई? तीन हजार रुपए। हरियाणा में जो विधवा पेंशन है वो तीन हजार रुपए हो रखी है, बुढ़ापा पेंशन और विधवा पेंशन। क्वेश्चन नंबर 50 है, हरियाणा में मतदाता दिवस, मतदाता दिवस ऑल ओवर इंडिया के अंदर कब मनाया जाता है? 25 जनवरी को। मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? 25 जनवरी को नेशनल वोटर्स डे मनाया जाता है।
Haryana में अब किसके माध्यम से चालान भरे जाएंगे? तो चालान ऑनलाइन चालान किससे भरे जाएंगे? पेटीएम के माध्यम से अब चालान भरे जाएंगे हरियाणा के अंदर। पेटीएम ऐप के थ्रू आप चालान फिलअप कर सकते हो हरियाणा के लिए। हरियाणा में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के मानदेय में कितने रुपए की बढ़ोतरी की गई है? वो है तेरह सौ उनतालीस रुपए की बढ़ोतरी की गई है। तेरह सौ उनतालीस रुपए की बढ़ोतरी की गई है आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की जो मानदेय है उसमें। किस कैटेगरी के रूप में हरियाणा राज्य को स्टार्टअप रैंकिंग 2022 में मिला है? वो है महत्वाकांक्षी राज्य के रूप में। महत्वाकांक्षी राज्य के रूप में एस्पायरेशनल जो स्टेट है उसमें हरियाणा राज्य को स्टार्टअप रैंकिंग 2022 में स्थान पहला स्थान प्राप्त हुआ है महत्वाकांक्षी राज्य के रूप में। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर 26 जनवरी 2024 को किस जिले में झंडा फहराएंगे? जो सीएम थे जनवरी के अंदर हरियाणा के मनोहर लाल खट्टर, उन्होंने 26 जनवरी पर झंडा कहाँ फहराया था? और वो फहराया था इनके जो डिस्ट्रिक्ट था करनाल, इनकी जो कंस्टिट्यूएंसी थी वहां से इन्होंने झंडा फहराया था करनाल के अंदर मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने। हाल ही में मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने किन जिलों में साइंस सिटी बनाने की घोषणा की है? जो तत्कालीन जो चीफ मिनिस्टर थे मनोहर लाल खट्टर, इन्होंने साइंस जो सिटी है ये किस डिस्ट्रिक्ट को बनाएंगे? फरीदाबाद या गुड़गांव में से कोई एक सिटी, फरीदाबाद या गुड़गांव में से किसी एक सिटी को साइंस सिटी बनाए जाने की घोषणा की थी जनवरी के अंदर। सीएम थे मनोहर लाल खट्टर जी। किस जिले में से अयोध्या के लिए आस्था ट्रेन चलाई गई? आस्था ट्रेन किस डिस्ट्रिक्ट से चलाई गई है अयोध्या के लिए? वो है हिसार से 8 फरवरी से। हिसार डिस्ट्रिक्ट से सीधी अयोध्या के लिए ट्रेन चलाई गई है 8 फरवरी से। ट्रेन का नाम है आस्था ट्रेन। आस्था ट्रेन चलाई गई है हिसार से अयोध्या के लिए। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य कितने प्रतिशत जनसंख्या बहुआयामी रूप से गरीब है? कितने परसेंट जनसंख्या जो गरीब है वो है फाइव पॉइंट थ्री परसेंट, पाँच पॉइंट तीन प्रतिशत जनसंख्या जो बहुआयामी रूप से गरीब है। क्वेश्चन नंबर 58 है, monitoring and early detection of spoilage of stored food grain किस स्थान पर विकसित किया गया? और यह Chaudhary Devilal university, C D L U जो सिरसा के अंदर चौधरी देवीलाल यूनिवर्सिटी, वहां पर monitoring and early detection of spoilage of stored food grain उनका विकसित किया गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 59 है, 26 जनवरी 2024 को गणतंत्र दिवस पर हरियाणा झांकी की थीम क्या थी? जो दिल्ली में जो झांकी हुई थी उसमें हरियाणा की जो झांकी थी उसकी थीम क्या थी? मेरा परिवार मेरी पहचान। जो हमारे जो फैमिली आईडी की जो थीम है मेरा परिवार मेरी पहचान, जो फैमिली आईडी से संबंधित है, वो हरियाणा की थीम थी। 26 जनवरी की जो परेड हुई थी नई दिल्ली में, वहां पर हरियाणा जो झांकी थी उसकी जो थीम थी मेरा परिवार मेरी पहचान। क्वेश्चन नंबर 60 है, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने किस जिले में 60 अमृत सरोवर तालाबों के सौंदर्यीकरण का लोकार्पण किया है? जनवरी के अंदर कितने जिलों जो 60 अमृत सरोवर जो तालाब थे उनका लोकार्पण होगा वो फतेहाबाद के दुलट गांव से, फतेहाबाद के दुलट गांव से 24 जनवरी को ये उद्घाटन किया गया था। ठीक है, अगला है पराक्रम दिवस पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की एक सौ अट्ठाईसवीं जयंती पर राज्य स्तरीय कार्यक्रम Haryana के किस जिले में आयोजित हुआ था? पराक्रम दिवस किस लिए मनाया जाता है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर। अब की बार उनकी एक सौ अट्ठाईसवीं जयंती थी, तो राज्य स्तरीय जो कार्यक्रम था किस जिले में आयोजित हुआ था? वो हुआ था रोहतक डिस्ट्रिक्ट के अंदर। कहाँ हुआ था? रोहतक डिस्ट्रिक्ट के अंदर। अगला है 14 से 19 जनवरी को लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी में आयोजित मुक्केबाजी प्रतियोगिता में 70 किलोग्राम भार ने किस खिलाड़ी ने गोल्ड मेडल जीता? वो है नूह की तमन्ना ने। तमन्ना है जो नूह डिस्ट्रिक्ट से है, उन्होंने जो एलपीयू है लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी, यहाँ पर मुक्केबाजी में 70 किलो जो भार की जो मुक्केबाजी हुई थी उसमें गोल्ड मेडल जीता है नूह डिस्ट्रिक्ट की तमन्ना ने। ठीक है, नूह डिस्ट्रिक्ट की तमन्ना ने गोल्ड मेडल जीता था। उसके बाद अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 62 हो गया था हमारा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 63 था। ठीक है, नूह की तमन्ना ने जीता था। क्वेश्चन नंबर 63 है, हाल ही में किस सामाजिक सुरक्षा के क्षेत्र में बाल पुरस्कार मिला है? सामाजिक सुरक्षा के क्षेत्र में बाल पुरस्कार किसे दिया गया है? वह 9 साल की गरिमा ने, जो नेत्रहीन है और महेंद्रगढ़ जिले की रहने वाली है। महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट की 9 साल की गरिमा है, ये ब्लाइंड पर्सन है, देख नहीं सकती। इसको सामाजिक सुरक्षा के क्षेत्र में बाल पुरस्कार मिला है। ठीक है, 9 साल की गरिमा है जो नेत्रहीन है और महेंद्रगढ़ जिले की है, बाल पुरस्कार मिला है किस क्षेत्र में? सामाजिक सुरक्षा के क्षेत्र में गरिमा को। किस जिले में राष्ट्रीय मतदाता दिवस राज्य स्तरीय कार्यक्रम का आयोजन हुआ? और वो हुआ था कुरुक्षेत्र डिस्ट्रिक्ट के अंदर। राष्ट्रीय मतदाता दिवस राज्य स्तरीय कार्यक्रम कुरुक्षेत्र डिस्ट्रिक्ट में हुआ था। Haryana के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय किस जिले में एक नई यूनिवर्सिटी का उद्घाटन करेंगे? और वो है झज्जर के पटौदा गांव के संस्कारम यूनिवर्सिटी का। संस्कारम यूनिवर्सिटी का उद्घाटन किया था राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने झज्जर के पटौदा गांव में, झज्जर के पटौदा गांव के अंदर। Haryana के कितने पुलिस अधिकारियों को प्रेसिडेंट मेडल मिला है? प्रेसिडेंट मेडल जो आपकी बात 26 जनवरी को जो दिया गया है वो दो हैं। पुलिस हेडक्वार्टर में कार्यरत आईजी संजय कुमार और रेवाड़ी रेंज में कार्यरत आईजी राजेंद्र कुमार को। ठीक है, दो पुलिस वालों को राष्ट्रपति प्रेसिडेंट मेडल दिया गया है। एक तो पुलिस हेडक्वार्टर जो पंचकुला है वहां पर जो आईजी है संजय कुमार, और एक रेवाड़ी रेंज में जो है आईजी राजेंद्र कुमार, इन दोनों को दिया गया है। मिस्र में चल रही आईएसएसएफ शूटिंग प्रतियोगिता में किस खिलाड़ी ने 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में गोल्ड जीता है? वो है रिदम सांगवान और उज्ज्वल मलिक। रिदम सांगवान और उज्ज्वल मलिक, इन्होंने शूटिंग में आईएसएसएफ शूटिंग प्रतियोगिता जो मिस्र में चल रही है 10 मीटर एयर पिस्टल मिक्स स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है रिदम सांगवान और उज्ज्वल मलिक ने।
अगला है, हरियाणा की कितनी छात्राएं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से परीक्षा पर चर्चा करेंगी? तो इसमें हरियाणा के दो लड़कियां हैं जो परीक्षा पर चर्चा कार्यक्रम में शामिल होंगी। और रोहतक का जो गवर्नमेंट स्कूल है कला, वहाँ की ममता, और जो सिरसा का जो स्कूल है और ये है ना, नाथसरी, वहाँ की तनिषा, मनीषा और तनिषा। मनीषा है ये कलानौर रोहतक से है और जो तनिषा है ये सिरसा के नाथसुरी से है। मुंबई में आयोजित बारहवें इंटरनेशनल शॉर्ट फिल्म में रोहतक के बेटे कमलजीत को कौन सी फिल्म का चयन टॉप हंड्रेड में हुआ है? और वो है ममता। ममता फिल्म थी, इसका जो चयन है वो टॉप हंड्रेड फिल्म में हुआ है। मुंबई में आयोजित बारहवें इंटरनेशनल शॉर्ट फिल्म में रोहतक के बेटे कमलजीत की फिल्म है ममता, इसका चयन टॉप हंड्रेड मूवीज में हुआ है। हाल ही में मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को करनाल में गणतंत्र दिवस पर कितने साल बाद कमांडो ने बहु सीएम को सलामी दी? बारह साल बाद। कितने साल बाद सलामी दी है? बारह साल बाद। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर किस जिले से इलेक्ट्रॉनिक बस सिटी सेवा शुभारंभ करेंगे? जो इलेक्ट्रॉनिक बस सिटी सेवा है, सिटी सेवा में जो बसें हैं वो इलेक्ट्रॉनिक बसों के जो उद्घाटन होगा वो पानीपत से होगा। इसके अतिरिक्त आठ अन्य जिलों में भी यह सेवा शुरू की जाएगी। सबसे पहले कहाँ से शुरुआत की थी? इलेक्ट्रिक सिटी बस सर्विस, और ये की गई थी पानीपत डिस्ट्रिक्ट से, जनवरी में जो सीएम थे मनोहर लाल खट्टर उनके द्वारा। हरियाणा में अब तक कुल कितने मतदाता हैं? वो है एक करोड़ सत्तानवे लाख पच्चीस हजार दो सौ सत्तावन। एक करोड़ सत्तानवे लाख पच्चीस हजार दो सौ सत्तावन, यानी कि लगभग दो करोड़ मतदाता है हरियाणा में। हरियाणा का लोकसभा इंचार्ज कौन थे? विप्लव देव। जो लोकसभा चुनाव हुए हैं अभी, उनका इंचार्ज कौन था? विप्लव देव। मुख्यमंत्री हरियाणा आवास योजना के पहले चरण में कितने फ्लैट दिए जाएंगे? वो है पचास हजार। मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत शुरू में पचास हजार फ्लैट दिए जाएंगे। बालिका दिवस कब मनाया जाता है? ये होता है चौबीस जनवरी को। बालिका दिवस चौबीस जनवरी को मनाया जाता है। किस स्थान पर अप्रवासी भारतीय शिकायत निवारण प्रकोष्ठ सृजित किया गया? चंडीगढ़ के अंदर अप्रवासी भारतीय शिकायत निवारण प्रकोष्ठ को सृजित किया गया चंडीगढ़ के अंदर। ठीक है, अप्रवासी भारतीय शिकायत निर्माण प्रकोष्ठ कहां पर है? चंडीगढ़ के अंदर। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की जिले में लाइब्रेरी स्थापित, ई लाइब्रेरी स्थापित करेंगे। अपना पैतृक गांव के अधिकारियों को सौंप दिया, और यह है रोहतक के, रोहतक जिनका पैतृक गांव था वहां पर ई लाइब्रेरी स्थापित करेंगे मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर। किन जिलों में हर महीने बिजली का बिल आएगा? हरियाणा के चार जिले ऐसे हैं जहां पर हर महीने बिजली का बिल आएगा। वैसे तो दो महीने में बिल आता है, लेकिन अब हर महीने बिल आएगा चार डिस्ट्रिक्ट में, पंचकुला, महेंद्रगढ़, हिसार और करनाल। चार जिले हैं जहां पर हर महीने बिजली का बिल आया करेगा। दो महीने की जगह एक महीने में बिजली का बिल आएगा। पंचकुला, महेंद्रगढ़, हिसार और करनाल।
Haryana किस राज्य के साथ छठे खेलो इंडिया यूथ गेम्स में बालक और बालिका स्पर्धा मेडल जीता है? वो है उड़ीसा। खेलो इंडिया यूथ गेम में उड़ीसा के साथ बालक और बालिका स्पर्धा में मेडल जीते हैं हरियाणा ने। तो ये थे 80 क्वेश्चन Haryana Current Affair जनवरी के। ठीक है, जनवरी की जो भी करंट अफेयर है 2024 की, उसके सारे के सारे क्वेश्चन इसमें दे दिए गए हैं। ध्यान रखना, जनवरी में सीएम मनोहर लाल खट्टर जी थे, तो इसलिए सब जगह सीएम मनोहर लाल खट्टर ही लिया गया है। मार्च के अंदर सीएम चेंज हुआ था, तो मार्च की जो करंट अफेयर आओगी उसमें नए सीएम का नाम आएगा, क्वेश्चन भी बनेगा। फिलहाल इसमें जो सीएम है वो मनोहर लाल खट्टर जी ही हैं। तो ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जनवरी महीने के हरियाणा जीके के। सारे क्वेश्चन मैंने करवा दिए हैं, इनसे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, करंट अफेयर का कोई क्वेश्चन आता है तो। आज की क्लास थी जनवरी महीने की, ठीक है, हिंदी में एक क्लास है Haryana Current Affair की। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। बाकी आज की क्लास में यही था, ये ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जनवरी महीने के। अब अगली जो वीडियो डालेगी वो फरवरी महीने के करंट अफेयर डालेंगे, उसके बाद मार्च के, फिर अप्रैल, फिर मई और जून के। हरियाणा जीके के छः महीने की करंट अफेयर आपसे करवाई जाएगी, छः दिन के अंदर करवा दी जाएगी। फिलहाल यही था आज की क्लास में।
एस्पिरेंट्स, यही था आज की इस वीडियो में आपके लिए, ठीक है। और बाकी अगर कुछ नहीं समझ में आया या कुछ पूछना हो या फिर किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे पूछना हो, वीडियो बनवानी हो, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आप हमारा चैनल Knowledge Hub को Subscribe ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स को रिकमेंड करें और वीडियो को Like करें, Share करिए, जुड़े रहिए हमारे साथ। मिलते रहेंगे आपके साथ रोज़ रोज़ नए कंटेंट के साथ, नई अपडेट्स के साथ, ठीक है। और चैनल को शेयर ज़रूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। एक बार फिर से जो एस्पिरेंट्स, जो कैंडिडेट्स नए हैं, वो चैनल को Subscribe ज़रूर करें अपने चैनल Knowledge Hub, ठीक है। मिलते हैं नई अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए बाय।